प्रिय भाई और बहनों, आज का शुभ संदेश के लिए आप सभी को हम स्वागत करते हैं।
करती हूँ मैं तुझसे ही दुआ, महिमा करूँ तेरी हर पल सदा। करती हूँ मैं तुझसे ही दुआ, महिमा करूँ तेरी हर पल सदा। अपने हाथों को उठा कर करूँ स्तुति वंदना। अपने हाथों को उठा कर करूँ स्तुति वंदना। दिल में है तेरा नाम प्रभु, तेरे सिवा कोई नहीं।
आज का संदेश Bro Nelson Thomas Mumbai से बांटा जाएगा। प्रार्थना के साथ सुनिए।
प्रभु की स्तुति हो। सच्चा मसीही जीवन विश्वास पर आधारित है, हमारे कर्मों पर या रीति रिवाजों पर आधारित नहीं। वास्तव में हमारा मसीही जीवन का शुरुआत ही प्रभु यीशु मसीह पर विश्वास करने से होता है और आगे बढ़ना भी विश्वास के साथ आगे चलना है। इसलिए नया नियम हमें चेतावनी देता है कि आप परख कर देखो आपका विश्वास सही विश्वास है, क्योंकि संभव है कई बार कईयों का विश्वास सही विश्वास नहीं, इसलिए उस विश्वास उनको बचाएगा नहीं, रूपांतर नहीं पहुंचाएगा। यूहन्ना का सुसमाचार 2 अध्याय 23 से लेके 25 पदों में, John's Gospel chapter 2 23 to 25 में हम इस बात का एक उदाहरण देख सकते हैं। मैं आपके लिए पढ़ूँगा। जब वह मसीह यीशु फसह के पर्व के समय यरूशलेम में था, तो बहुत लोगों ने उन चिन्हों को जिन्हें वह दिखाता था देखकर उसके नाम पर विश्वास किया। कितनी अच्छी बात है। प्रभु यीशु मसीह किया हुआ अद्भुत कार्यों को देखकर कई लोग यीशु मसीह पर विश्वास किया।
अगला वचन में पढ़ते हैं, परंतु जहां तक यीशु का संबंध था, उसने अपने आप को उनके भरोसे पर नहीं छोड़ा, क्योंकि वो सबको जानता था। सारांश में, वे यीशु मसीह पर विश्वास किया, लेकिन यीशु मसीह उन पर विश्वास नहीं किया, क्योंकि वो जानता था, उन सबों को जानता था। पच्चीसवां पद में पढ़ते हैं, इसे उसे इस बात की आवश्यकता नहीं थी कि कोई व्यक्ति किसी मनुष्य के संबंध में साक्षी दे, क्योंकि वो स्वयं जानता था कि मनुष्य के मन में क्या है। प्यारों, बहुत ही ध्यान से मनन करने का एक कुछ वचन है ये। बहुत सारे लोग विश्वास किया, लेकिन यीशु मसीह उस पर विश्वास नहीं किया। क्यों? क्योंकि वो सबको जानता था, वो उनके मनों को जानता था, पहचानता था। प्रभु यीशु मसीह ने जाना उनका विश्वास का दावा के पीछे का रहस्य उसको मालूम था, उनका उद्देश्य यीशु मसीह को मालूम था। इसलिए विश्वास किया हुआ लोगों को यीशु मसीह विश्वास नहीं किया। मेरे प्यारे भाई बहन, आज आप दावा करते हैं, आप विश्वास करते हैं यीशु मसीह पर, लेकिन क्या यीशु मसीह आपको विश्वास करेंगे? यहां हमें कई सबक हमें मिलता है। एक बहुत बहुमूल्य सबक ये है, हम नहीं भूलना है, हम नहीं, हमें विचार से दूर नहीं रखना है। संभव है हमारा भी विश्वास झूठा बन सकते हैं। संभव है हम जो दावा करते हैं कि विश्वास करते हैं, वो केवल तात्कालिक विश्वास हो सकता है, केवल बुद्धि का विश्वास हो सकता है। याकूब अपनी पत्री में कहते हैं, शैतान भी ऐसा विश्वास करते हैं। शैतान का विश्वास केवल जानकारी है, पहचान है, वो केवल तात्कालिक प्रकार का है, उससे हमारा आत्मा का उद्धार नहीं होता। इसलिए हमें जांचना है हमारा विश्वास कैसा विश्वास है। और दूसरी बात, ध्यान देने वाली बात यह है कि सच्चा विश्वास बाहरी बातों पर आधारित नहीं होगा। इनके बारे में कहते हैं, इन्होंने यीशु मसीह पर विश्वास किया, यीशु मसीह के अद्भुत चिन्हों को देखकर, उसने कई आश्चर्य कर्म किया। उन आश्चर्य कर्मों को देखकर उनके मन में उत्सुकता आया और देखने के लिए, जिज्ञासा आया और देखने के लिए, इसलिए उसके पीछे पीछे हो लिया। वो नहीं है कि यीशु मसीह को पहचान लिया। सच्चा विश्वास क्या है? सच्चा विश्वास यीशु मसीह को पहचानने से होना चाहिए। यीशु मसीह कौन है, उनका महानता क्या है? वचन हमें सिखाते हैं वो परमेश्वर स्वयं है, वो सृष्टिकर्ता है, राजाओं का राजा है, प्रभुओं का प्रभु है, स्वर्ग से उतर कर आया हुआ परमेश्वर स्वयं है। मनुष्य के पाप के बदले बलिदान होने के लिए इस संसार पर उतर कर आया, हमारे पापों के लिए बलिदान होकर सूली पर मृत्यु सहने के लिए आया, मृतकों में से जी उठकर स्वर्ग में वापस गया। उस यीशु मसीह का पहचान, उनका व्यक्तित्व का श्रेष्ठता, उनका महान कार्य की खूबी, ये पहचान में उन पर विश्वास करना है। और उतना भी नहीं, उनका विश्वास में उनके पाप के बारे में कोई पहचान नहीं था। उनके विश्वास में उनका आ, पाप की क्षमा पाने की आवश्यकता के बारे में जानकारी नहीं था। केवल बाहरी रूप की बातों को देखकर एक तात्कालिक रूप में यीशु के पीछे आया। वो विश्वास यीशु मसीह स्वीकार नहीं किया। तीसरी बात हमें समझना यह है, सही विश्वास में, अभी नया नियम के अलग-अलग जगह हम पढ़ेगा तो मालूम पड़ेगा, जो व्यक्ति सही विश्वास, जो व्यक्ति का विश्वास सही है तो यहां से भी हम समझ सकते हैं वो यीशु मसीह को पहचानेगा, अपने पापों के बारे में वो कबूल करेगा। अपने पाप के बारे में कबूल करेगा उतना नहीं, यीशु मसीह के प्रभुता के लिए, उनके यीशु मसीह को प्रभु और स्वामी के रूप में ग्रहण करके समर्पण करेगा। वो उनका जीवन में परिवर्तन लाएगा, चेंज करेगा। और केवल दिखावट का, केवल कहने का नहीं, वो यीशु मसीह के रास्ते पर चलेगा। उनके जीवन में, शब्दों में, बातचीत में उनका विश्वास का कर्म प्रकट होगा। उस प्रकार का विश्वास करना है। प्यारों, सहायता करें। यहां से हमें इस बात को देखना है। दुख की बात है, आज भी ऐसी बहुत सारे लोगों को शायद हम देख सकते हैं जो दावा करते हैं कि हम विश्वासी हैं, लेकिन जांचना पड़ेगा सचमुच में यीशु मसीह उन पर विश्वास करता है या नहीं। आज आपके बारे में कैसा है? आपका विश्वास यीशु मसीह अंगीकार करेंगे?
क्या आपके अंदर विश्वास के परिणाम के रूप में रूपांतर हो गया है? हृदय में परिवर्तन हुआ है? पापों को कबूल किया है? पापों की क्षमा मांगा है? यीशु मसीह को प्रभु और स्वामी के रूप में ग्रहण किया है? मेरी प्रार्थना यह है कि आप इस वचन को सुनने के बाद एक झूठे विश्वास का, एक मरा हुआ विश्वास का विश्वासी के अनुभव में नहीं, सच्चे विश्वास का, उद्धार का विश्वास का, जीवित विश्वास का, जो विश्वास यीशु मसीह स्वीकार करेगा, जो विश्वासी को यीशु मसीह विश्वास करेगा, ऐसा विश्वास का जीवन जीने के लिए प्रभु आपको सहायता करें। प्रभु के नाम की महिमा हो।